हाई एवरिवन वेल्गम टो आ योडिव चैनल ब्लैक डामड जिससे की डवलू से रिलेटेड में वीडियोज लगातार बना रहा हूं तो अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया और अगर आप डवलू से ल की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंको डवलू से रिलेटेड होई बहुत सारे वीडियोज आनी वाली हैं तो आज का टॉबिक सुरू करते हैं तो इससे पहले मैंने डाइक और सिल के बारे में आप लोगों को बताया था एक वीडियो में अगर आपने नहीं देखा तो आई बटन में एक लिक आ रहा होगा जिसमें ब्लैक डामंड एकेडमिक वीडियोज करके हैं इसमें बहुत सारे एकेडमिक वीडियो मैंने बनाया था तो उसमें से आप चुनके कुछ इतनी चाहिए वीडियो देख सकते हैं परसमें मैंने डायिक और सील के बारे में बताए था कि डायिक क्या होता है धुनों में क्या अंतर होता है और अगर आ जाये तो हम क्या करेंगे आज हम लोग एक और जो लॉजिकल डिस्टर्बंस के बारे हम देखेंगे जो कि है फॉल्ट याद रखेगा फॉल्ट का स्पेलिंग क्योंकि फॉल्ट और फॉल्ड में आप लोग बेसिक डिफरेंसेस स्पेलिंग में जब मिश्टेक हो सकता है तो हम लोग बात करते हैं फॉल्ट का कि आखिर फॉल्ट होता क्या है तो इसका डिफरेंसेन कुछ ऐसा है कि पृत्वी के भूत आत्वी खलचल के कारण जब कोईला तूट कर उस अस्थान के ऊपर या नीचे चला जाता है तथा तूटे हुए अस्थान में पत्थर आ जाता है तो उसको हम लोग इस परकार को फॉल्ट कहते है ठीक है यानि जब कभी हम लोग ऐसा कोल का सीम रहता है जिसे यहां पे आप फोटो पे देख रहे हैं कि यहां पे एक कोल का सीम था ये कोल सीम अगर नहीं कुछ होता तो कंटिनूस ली रहता लेकिन किसी कारण से इसमें बीच में ऐसे क्रैक आ गया और क्रैक आने के बाद जो सीम है वो उपर और नीचे आ गया यानि इसके बीच में दूरी आ गया कोल सीम जो है वो एक उपर आ गया एक नीचे आ गया तो और भी कुछ कंडिसन से फिलाल जो cold sim है ये cold sim के बीच में जो vertical distance होता है इसको हम लोग बोलते है fault का throw fault का throw का मतलब होता है इतना दूर कोईला का जो sim है वो फेका गया है यानि कोईला का फेका जाना, cold sim का इतना दूर फेका जाना इसको हम लोग बोलते है fault का throw इसके बाद यह जो cold sim का last छोर होता है और यह जो cold sim है इसका first छोर जो होता है इन दोनों को एक plane match करती है line मिलाती है जिसको हम लोग बोलते है fault plane तो याद रखेगा fault क्या होता है fault plane क्या होता है तो एक तरस से for example यहाँ पर हम बात करें कि fault का throw यानि कि अगर मान लिजे cold sim था वो cold sim टूट के नीचे चला गया और उसके बीच का जो difference है वो 10 meter है तो इसका मतलब यह है कि fault का throw जो है वो 10 meter है यानि कोईला sim जो है वो 10 meter फिका आ गया है तो इसको हम लोग बोलते है साधारन फौल्ट यानि normal fault दूसरा जो है इसको हम लोग बोलते है reverse fault जिसको हम लोग overlap भी करने आप बोलते है overlap fault भी बोलते है reverse fault तीसरा जो होता है transverse fault इसको कुछ-कुछ किताबों में trans current fault भी बोला जाता है तो एक ही करें हम तीनों fault को देखते हैं सबसे पहले अगर हम आते हैं normal fault के बारे में तो अभी हम जो उपर में पढ़ाएं आपको जो बताएं कि cold sim है तूट के उपर यह नीचे आजाता है इसको हम लोग normal fault बोलते हैं तो इसका भी same वही type है कि cold sim एक ऐसा गर के जा रहा था वो तूट करके नीचे आ गया ठीक है यहां पर इंकलाइन करके दिखाया है बिसकलिए ऐसे अगर हम देखेंगे तो यह जो उपर नीचे आ गया है इसको हम लोग बोलते हैं कि यह जो fault है इसको normal fault हम लोग कहते हैं यहां पर देखेंगे एक coal का sim था या कोई भी sim था mineral का तो मैं बता रहा था कि यह जो sim है coal का या माल लेजे यह अगर कोई mineral का sim होता है यह mineral का अगर कोई layer होता तो वही जब उपर आ जाता है या वही mineral जब नीचे आ जाता है तो इसको हम लोग basically normal fault कहते हैं यानि कि एक side जो है उपर या नीचे आ जाता है तो उसको हम लोग normal fault कहते हैं दूसरा जो fault होता है वो होता है reverse fault इसके बारे मैं आपको बता देता हूँ इसमें होता क्या है माल लेजे एक coal का sim है यह जो लाल वाला coal का sim है ठीक है यही वाला टूट करके अगर उपर नीचे आ गया है बट आप गौर किजेगा तो coal sim जो है वो कुछ इतनी लंबाई तक है और यह एक दूसरे से इतना portion तक overlap कर जा रहा है तो इस condition में इसको हम लोग जैसे यह जो portion है पूरा का पूरा यह portion आपका हो जाएगा overlap कर जा रहा है देखें coal sim जो है वो एक दूसरे के ऊपर नीचे आ जा रहा है इसको हम लोग बोलेंगे कि यह reverse fault है यानि जब overlap कर जाता है तो इसको हम लोग reverse fault कहते है फर इक्जामपल यहाँ पे देखें एक line समझाने कुसिस क्या है कि अगर यह coal sim है और यह है ठीक है तो इस condition में या यहाँ पे देख रहा है इसको अगर हम लोग देखेंगे तो इतना सा portion overlap कर जा रहा है तो simply आप समझ गया होंगी कि reverse fault मतलब एक दूसरे के ऊपर नीचे जब कोई भी portion आ जाता है coal sim का टूटा हुआ portion तो इसको हम लोग reverse fault कहते है reverse fault को आप इस photo के जरीए भी समझ सकते है फिलाल इसको हम समझाने को कुसिस करते हैं माल लेजे यह वाला अगर जो layer है ठीक है और यह जो उपर वाला layer है यह दूसरे से थोड़ा सा portion अगर overlap हो जा रहा है तो उस condition में इसको हम लोग reverse fault कहेंगे next जो last है वो है transparent fault transparent fault क्या होता है इसको हम लोग हिंदी में बोलते है विसम दिसा fault ठीक है विसम दिसा fault में क्या होता है कि normally हम लोग क्या पढ़े fault के बारे में कि यह एक fault था उपर और नीचे आकर deposit हो गया था दोनों के बीच में gap आ गया था या तो यह वाला portion था या फिर दूसरा हम लोग पढ़े कि कुछ call sim था इस call sim का कुछ portion overlap कर जा रहा था ठीक है यानि कि लगभग अगर इतना portion का हम बात करें तो इतना portion overlap कर जा रहा थे जिसको हम लोग बोल रहा थे कि ये reverse fault है लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये जो कभी-कभी क्या होता है कुछ conditions में कि reverse fault में आपने देखा और normal fault में आपने देखा normal fault में उपर नीचे थोड़ा gap था ठीक है और reverse fault में आपने देखा कि एक दूसरे का उपर एक छोटा सा portion आ गया था बट transverse फर्ट में होता क्या है कि ये जो call का sim है यही call sim लगातार जाता है बट इसके बीच में थोड़ा से gap पाय जाता है और यही call sim एक उसी label में ना उपर मिलता है हमको ना नीचे मिलता है बलकि थोड़ा सा portion छोड़के हमको यही वाला call sim जो है वो मिल जाता है यानि इतना जो portion है इस portion को अगर हम छोड़ दे बीच में थोड़ा से gap आ जाता है एक दूसरे से दूर हड़ जाता है यानि इतना portion एक दूसरे से separate हो जाता है बट है actually वही वाला call sim एक ही label पे है एक ही plane पे है बस एक दूसरे से थोड़ा सा separate हो गया है इसको हमनों बोलेंगे transparent fault जैसे अगर बात करें तो यह जो fault है यानि transparent fault जो है यह आसाम में ज़्यादा तर पाए जाता है तो आसाम का area जो में आपको transparent fault कोईला में इन चीज़ों में call sim में normally मिल जाएगा एक होता है up throw fault एक होता है down throw इसका मतलब आप समझेगा मान लीजिए आप ऐसे करके call sim में जा रहे थे approach कर रहे थे call sim को काट रहे थे इसके बाद अचानक से आप देख रहे हैं कि जो मेरा call sim था वो अचानक से नीचे गिर गया है इतना नीचे चला गया है तो ये वाला जो call sim होगा इसको आप बलेंगे up throw और ये नीचे वाला जो call sim इसको आप बलेंगे down throw fault यानि कि आपके नीचे है ठीक है सबोज अगर यही वाला उल्टा होता उल्टा होता का मतलब आप जब call sim को approach कर रहा होते तो कुछ इस direction से approach कर रहा होते अगर आप मतलब मान लेजे कि इस तरफ से आप आ रहे थे और इसके बाद आने के बाद आचानक से आप देखे कि अरे कोईला जो का जो sim है वो नीचे ना होगर के उपर है तो इस condition में आप जिस fault पे खड़े हैं इसको आप बोलेंगा down throw fault और इसको आप down throw fault बोलेंगे इसको आप up throw fault बोलेंगे तो मतलब जो नीचे है उसको हम लोग down throw fault और जो उपर है उसको हम लोग up throw fault कहते हैं कुछ और fault के बारे में देख लीजे मान लेजर कोल सीम है يएछ फूरा था उसी का कुछ फॉर्षन बीच में से divide हो गया ऐक पॉर्षन यहाँ से cut गया और cutने के बाद यह जो कूर्षन आप देखेगा वो कुछ इस टाइप से के हो गया कि यहाँ छोटा सा पॉर्षन है कोल सिम का फिर वो थोड़ा सा नीचे पाया जा रहा है कोल सिम का फिर वो थोड़ा सा नीचे पाया जा रहा है कोल सिम का अगर प्लेन का बात करें फॉल्ट प्लेन का वो तो वो ऐस कुछ ऐसा ही है तो उस कंडिशन में हम लोग उसको बोलेंगे कि ये अस्टे फॉल्ट है या बीच में से divide हुआ था किसी कारण से और यह जो कोल सिम था वो कुछ ऐसा पाया जाने लगा, उपर मिला हमको कोल सिम, फिर वो हमको थोड़ा सा पोर्शन नीचे मिला, फिर वही वहला कोल सिम उसी के बराबर में या उपर में ही मिला उसका label भी हो सकता, उसकता label से उपर हो ऐसा कोई problem नहीं है, तो उस condition में उसको हम लोग बोलेंगे, कि यह जो है यह trap fault है, मतलब यहाँ पे जो आप photo देख रहे हैं, यह जो photo है, यह trap fault का photo है बस इसी को उल्टा कर दिजिए यानि कि समझे एक बाल्टी रखा हुआ, बाल्टी को आप उल्टा कर दिजिएगा, तो आपका rigid fault हो जाएगा तो वही वाला मतलब नीचे fault था पहले, फिर वो वाला कुसका कोई portion उपर मिला, फिर लगाता नीचे मिला, तो उस condition में हम उसको बोलेंगे, कि ये rigid fault है तो इसको याद करने के लिए आप समझ सकते हैं कि जो ट्रफ fault है, ये सीधा बाल्टी है जो rigid fault है, ये उल्टा बाल्टी है और step fault जैसे कि डाम से ही पता step यानि सीधी नुमा, तो आप उसको अच्छे से समझ सकते हैं I hope कि fault क्या होता है, fault कि कितने प्रकार होते हैं ये आप अच्छी तरीके से समझ गया होंगे हलाकि ये मेरा पूरा study material है और आप टेलीग्राम गुरूप को जोइन कर लिजेगा वह मैंने साथ सेयर किया होगा, आप वहांस जाकर डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप माइनिंग सरदार की तैयारी कर रहे है, तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब करी लेना चाहिए और अगर आप guest testing के preparation कर रहा है, तो guest testing को मैं online पढ़ा रहा हूं और उसके लिए मैंने YouTube से ही एक join button उसमें डाला है और उसको आप कैसे जॉइन केज़ेगा वीडियो के लाश्ट में वीडियो आजागा उसको क्लिख करके आप देख सकते हैं कि येस्ट्रेस्टिंग का आप अललाइन आपको जब मनकरे आप आप कलास कर सकते हैं तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then, जैहिन